नमस्कार, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि सिंह राशि वालों का आज का दिन यानी कि अठारह जुलाई दो हज़ार बीस का दिन कैसा बीतने वाला है। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का शुभ रंग, शुभ अंक और उपाय है, तो आप उसे भी देखें, सुनें और फॉलो करें ताकि आज के दिन आपका समय बेहतर और शानदार हो सके। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं आपके घर परिवार के बारे में। मित्रों, पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। आज के दिन हो सकता है आपके घर परिवार में किसी व्यक्ति का स्वास्थ्य खराब हो जाए और इस वजह से आज के दिन आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा और आपके घर परिवार का माहौल ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। वैसे अगर आपके प्रेम संबंध की ओर देखा जाए तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा। आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप मुलाकात करते हो तो मुलाकात करने के बाद आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा रोमांचक और बेहतर होगा। इसके बाद है आपका कामकाज, तो कामकाज के दृष्टिकोण से भी आपका समय सामान्य तौर पे सही रहेगा। आज से पहले अगर आपका कोई महत्वपूर्ण काम किसी भी कारण से खराब हो गया था, पूरा नहीं हुआ था, तो आज के दिन अपने अधूरे काम को आप पूरा करने का प्रयास करें ताकि आने वाले समय में आपका कामकाज, आपका कार्य क्षेत्र बेहतर और शानदार हो सके। इसके बाद है आपका धन संपत्ति। मित्रों, पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा। आज के दिन अपने खर्चे पर आपको कंट्रोल करना होगा। जहां आवश्यकता हो आज के दिन आप पैसे खर्च वहीं करें, जहां आवश्यकता नहीं हो वहां पैसे खर्च करने से आपको बचना होगा। वैसे अगर आपके स्वास्थ्य की ओर देखा जाए तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से थोड़ा सा नीचे है। आज के दिन अपने रहन सहन, अपने खान पान के प्रति आपको सावधान रहना होगा।
क्योंकि अपने स्वास्थ्य के प्रति अगर आप लापरवाही करते हैं, अपने स्वास्थ्य के प्रति आप लापरवाह हो जाते हैं, तो फिर आपका स्वास्थ्य आपका साथ नहीं देगा। इस बात को आप याद रखें। इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक, भाग्यशाली रंग क्या है। आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है वन, यानी कि एक। आज के दिन आपके लिए शुभ रंग है पारदर्शी और गुलाबी। इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाय को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर और शानदार होगा। मित्रों, उपाय बहुत ही ज़्यादा सामान्य है। आज के दिन एक मंत्र है, उस मंत्र का आपको कम से कम एक सौ आठ बार जप करना है। अगर आप ऐसा कर लेते हैं, इस मंत्र का जप अगर आप एक माला कर लेते हैं तो आपका समय शानदार हो जाएगा। वो मंत्र है ओम सूर्य नारायणाय नमो नमः। ओम सूर्य नारायणाय नमो नमः। इस मंत्र का जप आप कम से कम एक सौ आठ बार करें, आपका समय शानदार हो जाएगा। तो यही था आपके आज के दिन का राशिफल। इस वीडियो को आप लाइक कर दें, हर जगह शेयर कर दें। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। धन्यवाद।